हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं डॉक्टर उमा श्री और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी भाई बहनों का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। मित्रों, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से अपना प्यार, स्नेह और आशीर्वाद आप बनाए रखेंगे, ऐसी मैं उम्मीद करती हूँ आपसे। इसके अलावा आप ज्योतिषीय परामर्श लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दी हुई होती है, उसके थ्रू आप संपर्क करें मित्रों, तो ज़रूर आपको उसका जवाब दिया जाएगा। और बहुत ही न्यूनतम राशि मैंने रखी है, अभी डिस्काउंट भी चल रहा है और हो सकता है भविष्य में आपको बहुत सारा लाभ मिले। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मित्रों। चैनल को सब्सक्राइब करने से आप विभिन्न विषयों पर वीडियो देख पाएंगे। आज का जो टॉपिक है वो मेरा ये है कि जो सुहाग की प्रतीकात्मक चीज़ें हैं जो महिलाएं धारण करती हैं, उसके डबल बेनिफिट उनको मिलते हैं, जिसका कि उन्हें कई बार सोचती नहीं है इस बारे में। आजकल इतना मॉडर्न, मॉडर्न ज़माना हो गया है कि कई महिलाएं सुहाग की प्रतीकात्मक जो चीज़ें होती हैं उनको संपूर्ण रूप से धारण नहीं कर पाती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें आवश्यक होती हैं और उनको ज़रूर धारण करना चाहिए। ऐसा करने से डबल फ़ायदा होता है। डबल फ़ायदा ऐसे होगा कि पति को इसका लाभ तो मिलता ही है, स्वयं महिलाओं का स्वास्थ्य भी इससे उत्तम रहता है। जितने भी सुहाग की चीज़ें हैं जो महिलाएं धारण करती हैं, आप वहाँ देखेंगे तो कहीं ना कहीं उनके मूल में एक्यूप्रेशर पॉइंट ऐसे छुपे हुए हैं जो महिलाओं के स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। जैसे कि पायल, जो पायल पैरों में पहनी जाती है वो महिलाओं के स्वास्थ्य को बहुत अच्छा रखने में मदद देती है और एक्यूप्रेशर पॉइंट भी उसमें छुपा हुआ रहता है। स्पेशली क्या-क्या एक्यूप्रेशर पॉइंट है ये एक अलग ही टॉपिक हो जाएगा, तो इसमें मैं अलग वीडियो बनाऊंगी। लेकिन कुल मिला के उनके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए जिस जगह पायल का जो स्थान होता है, आप वहाँ पर प्रेशर दीजिए। यदि वहाँ पर दर्द महसूस होता है तो उसमें लगातार आप उसको दबाव बना के रखिए, इससे स्वास्थ्य को उत्तम होने में सहायता मिलती है। इसके अलावा जहाँ पर बैंगल पहनी जाती है, हाथ की जो कलाई होती है, जहाँ पर आपने देखा होगा पुरानी जो महिलाएं हैं कांच की बहुत सारी चूड़ियाँ पहनती हैं, वो भी एक तरह से एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है। जहाँ पर हम घड़ी बांधते हैं वहाँ पर एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है। जब डॉक्टर के पास कोई दिखाने जाता है तो डॉक्टर सबसे पहले नब्ज़ को चेक करता है, तो जो नब्ज़ है वहाँ भी आपका एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, स्फूर्ति देने वाला एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है। तो इस तरह से ये जो स्थान है ये भी आपका सौभाग्य तो बढ़ाता है, चूड़ियाँ पहनते हैं आप, लेकिन एक्यूप्रेशर पॉइंट भी इससे एक्टिवेट होता है। अब बात करते हैं मांग टीका की। जिस जगह मांग टीका लगाया जाता है वो भी महिलाओं का एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है और उसको उस पर भी एक दबाव जब बना रहता है तो उनका स्वास्थ्य उत्तम रहता है। पति के लिए तो शुभता बढ़ती ही है इन सब सब चीज़ों से, लेकिन महिलाओं को भी उत्तम स्वास्थ्य और समृद्धि की प्राप्ति होती है, क्योंकि कोई भी महिला जब स्वस्थ है तो वो अपने परिवार को बहुत अच्छे से चला सकती है। तो हम यही कामना करते हैं कि सभी महिलाएँ स्वस्थ रहें, जिससे कि हम सब सुखमय जीवन व्यतीत कर सकें।
इसके अलावा जो आपका कानों में आप पहनते हैं टॉप्स वगैरह, वो सब एक्यूप्रेशर पॉइंट हैं। इसके अलावा जहाँ बिंदी लगाते हैं वो भी आपका एक्यूप्रेशर पॉइंट है। बिंदी को वो तो वैसे सबको पता होगा, आज्ञा चक्र एक्टिवेट होता है जहाँ थर्ड आई भी मानी गई है। तो बुद्धि कौशल को बढ़ाने में और अन्य उपयोगी जानकारी महिलाओं को मिल सके तो ये पॉइंट भी एक्टिवेट होता है। इसी तरह से जो कमर पर जो जिसको बोलते हैं कमरबंद बांधा जाता था पहले, वो भी एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है और एक्टिवेट करता है और आपके चक्रा को भी बैलेंस करता है। तो इसके अलावा जो धातुएं धारण करते हैं जैसे स्वर्ण हो गया, चांदी हो गया, ये भी विभिन्न प्रयोजनों के लिए धारण किया जाता है और ये इससे न केवल आपके ग्रह अच्छे होते हैं बल्कि शरीर को अपेक्षित तत्व भी प्राप्त होते हैं। तो इसलिए ये सब चीज़ें जो बनाए गए हैं पुराने रीति रिवाज सौभाग्य से जोड़कर, वो हर तरह से फ़ायदा पहुंचाते हैं, दो दोहरा लाभ देते हैं। पति को भी लाभ मिलता है इससे और पत्नियां भी लाभान्वित होती हैं। आज का वीडियो समाप्त करती हूँ, लेकिन शीघ्र ही एक और वीडियो बनाऊंगी जिसमें और विस्तार से जानकारी दूंगी एक एक बिंदु पर। आज का वीडियो समाप्त करती हूँ। भगवान आपको हमेशा खुश रखे। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों।